हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल DIGITECH GYAN में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो सेशन 2023-24 है वहां पर जो नॉन बोर्ड की क्लासेस हैं छठवीं, सातवीं, नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा के लिए मैथ का जो पेपर होगा उसके लिए जो स्ट्रक्चर है और जो ब्लूप्रिंट है डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किया गया है। तो अगर आप भी छठवीं, सातवीं, नौवीं, ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं तो आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल होने वाली है। तो आपको पता चलेगा कि आपका जो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न है वो कैसा होगा, कैसे आपके पेपर होंगे। तो इस तरह ये जो लेटर है वो जारी किया गया है। इसके लिए जो लेटर है वो जो ब्लू प्रिंट है वो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अपलोड किए गए हैं। तो यहाँ पर भी मैं आपको बताता हूँ। और अगर आपको ये पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे सिक्स क्लास की। तो यहाँ पर आपका जो रिटन पेपर है वो 80 नंबर का है और सीसीई जो नंबर है वो 20 नंबर के होंगे। तो यहाँ पर जो फर्स्ट पार्ट होगा वो तीन टाइम में प्रश्न आएंगे। सबसे पहले 1 से लेकर 16 प्रश्न होंगे, उसके बाद 2 से लेकर 7 प्रश्न हैं, 3 से लेकर जो तीसरे में 7 प्रश्न होंगे। तो उसमें जो आप देख सकते हैं एक एक नंबर वाले हैं, तो बहुविकल्पी हैं, सही गलत और खाली स्थान है। उसके बाद 4 से लेकर 7 तक दो प्रश्न, दो नंबर के प्रश्न होंगे। उसके बाद 8 से 13 तक 4 अंक के प्रश्न होंगे। उसी तरह तो लास्ट पार्ट में 14 से लेकर 16 तक 6 नंबर के जो क्वेश्चन हैं वो आपको आएंगे। तो यहाँ पर प्रॉपर सारा टेबल बनाया गया है। यहाँ पर आपके कितने चैप्टर हैं, टोटल कितने, किस चैप्टर में कितने नंबर का जो क्वेश्चन आएगा, एक नंबर वाले कितने आएंगे, दो नंबर वाले कौन से चैप्टर में कितने आएंगे, चार नंबर वाले कौन से कितने चैप्टर में आएंगे, तो छः नंबर वाले भी कौन से कितने चैप्टर में आएंगे। तो ये बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि सभी चैप्टर ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आप देख सकते हैं 6 नंबर वाले जिस लेसन में से आएंगे आप वहाँ से वही ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो अटैम्प्ट कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। सो, इसी तरह अब हम बात करेंगे सेवन्थ क्लास की। तो सेवन्थ क्लास के लिए भी यहाँ पर क्वेश्चन पेपर का पैटर्न दिया गया है। तो यहाँ पर भी आपको टेबल मिल जाएगा कि आपने कौन से लेसन से कितने क्वेश्चन करने हैं और किस लेसन में कितने नंबर आपके क्वेश्चन जो हैं वो आएंगे। तो टोटल नंबर यहाँ पर जैसे 80 है, तो जो भी नॉन बोर्ड क्लासेस हैं टोटल नंबर जो रहेंगे वो 80 ही रहेंगे। तो इसी तरह जो नेक्स्ट क्लास है नाइन्थ क्लास है, तो नाइन्थ क्लास के लिए भी इसी तरह जो पैटर्न स्ट्रक्चर है वो दिया गया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर भी क्वेश्चन जो पैटर्न है वो बनाया गया है। तो क्वेश्चन की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो की गई है, कौन से चैप्टर में कौन से क्वेश्चन कितने आएंगे। तो same as it is eleventh class के लिए भी है। तो इलेवेंथ क्लास के भी यहाँ पर प्रॉपर कौन से चैप्टर में से कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे, टोटल कितने क्वेश्चन आएंगे। तो जैसे फर्स्ट में 90 नंबर हैं, सेकंड में 29 है, थर्ड में 12 है, फोर्थ में इलेवंथ है, फिफ्थ में नाइन्थ है। तो टोटल क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर बताए गए हैं। तो टोटल जो नंबर है वो भी यहाँ पर दिए गए हैं। तो इस तरह जो मैथ का सैम्पल पेपर कह सकते हैं, ब्लूप्रिंट कह सकते हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर बताई गई है। तो इसके अकॉर्डिंग ये अब 2023 में आपके जो नंबर है या क्वेश्चन में जो नंबर है, क्वेश्चन है वो आएंगे आपको।
तो आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। इसी तरह की और भी अपडेट जानकारी लेने के लिए बने रहेगा हमारे साथ। मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।